जो वो कह रहा है, वो सरकार कह रही है कि प्रवासी मजदूर बिहार के लिए मुसीबत खड़ी करेंगे तो उनका अपमान कर रहे हो। तो EVM से चुनाव नहीं होने देंगे। मैंने पहले भी कहा था, आज फिर कह रहा हूँ कि चाहे हमें कितनी भी दूरी तक जाना पड़े और इस बार चाहे एक्सट्रीम स्टेप हमें उठाना पड़े, बीजे जो वो है मशीन है ईवीएम मशीन, चाहे हमें तुड़वाने ही क्यों ना पड़े, हम उस हद तक भी जाएँगे, बी EVM से चुनाव नहीं होने देंगे। अगर हुआ तो सरकार को, इलेक्शन कमीशन को ये सारी चीजें देखनी पड़ेंगी। और दूसरी बात यह रही, अगर बैलेट पेपर से हो गया चुनाव तो बीजेपी नहीं, नीतीश कुमार और बीजेपी का सुपड़ा साफ हो जाएगा। बिहार की जनता बीजेपी को और श्रीमान पलटू महाराज नीतीश कुमार को इतना करारा सबक सिखाएगी कि इनको राजनीति करना भुला देगी इनको। तो आप विदेशियों का प्रचार कर रहे हैं, कह रहे हैं आत्मनिर्भर भारत, प्रचार विदेशियों का, और जो भारत के जो लोग हैं उनका अपमान कर रहे हैं, उनके रोजगार का अपमान कर रहे हैं, उनके काम का अपमान कर रहे हैं, आप उनको बेइज्जत कर रहे हैं। और ये बीजेपी की संस्कृति रही है। इस ये तो वैसे भी जग जाहिर है कि भाजपा ने, और भाजपा में भी विशेषकर कहें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह, यही दो हैं करने वाले। इन दोनों का और पूरी भारतीय जनता पार्टी का लोगों के दुख दर्द से कोई लेना देना नहीं। इस समय जिस समय कोरोना का संकट लगातार बढ़ता चला जा रहा है, उस स्थिति में और बिहार जहाँ सरकार वर्चुअल रैली कर रही है, बहत्तर हजार एलईडी लगाकर वर्चुअल रैली कर रही है, उस जगह पर उस बिहार ने भी कम से कम अगर आपकी चुनावी रैली है जिसको आप संबोधित करने जा रहे हो, आपने चुनाव का बिगुल फूंक दिया है, अक्टूबर नवंबर में अगर सारी स्थिति सही रहती है और चुनाव होता है बिहार का, तो तब भी आपको ये सारी चीजें तो देखनी थी। कम से कम बिहार में आपको राशन उठा लेना चाहिए था, लेकिन नहीं उठाया। बिहार और उत्तर प्रदेश के मिला के तकरीबन आठ करोड़ लोग ऐसे हैं जिन्हें आप प्रवासी मजदूर कह सकते हैं। बहुत बड़ी संख्या में लोग वहाँ वापस गए हैं, अभी काफी रह भी गए हैं। ऐसे हालत में जब लोग मर रहे हैं, लोगों का रोजगार चला गया। अगर कुल देखा जाए तो मतलब संगठित क्षेत्र में और असंगठित क्षेत्र में टोटल मिला के 45 करोड़ से ज्यादा लोग बेरोजगार हो चुके हैं। हालाँकि सीएमआई का जो डाटा आया है वो ये कहता है कि अप्रैल महीने में ही 12 करोड़ 20 लाख लोग बेरोजगार हो रहे हैं। तो किसी भी सरकार की, और नाम इसमें जो रैली में लिया गया जनहित नाम बोला गया है, जो सब सरकार जनहित की बात कर रही है उस सरकार की पहली प्राथमिकता क्या होनी चाहिए? इस महामारी में उसकी सबसे पहली प्राथमिकता होनी चाहिए कि जो डॉक्टर्स हैं, जो नर्स हैं, जो पैरामेडिकल स्टाफ है, जो लैब असिस्टेंट हैं, जो पुलिस के लोग हैं और बाकी जो सारा स्टाफ लगा हुआ है, सबसे पहले इस बीमारी से उसकी सुरक्षा के लिए पीपीई किट और बाकी सारी सुविधाएँ होनी चाहिए, सैनिटाइजर वगैरह वो सब चीजें।
उसके बाद जो लोग बीमार हैं, संक्रमण ज़्यादा न फैले, किसी भी हालत में उसको रोका जाए और जो लोग हैं मैक्सिमम उनकी टेस्ट की, टेस्टिंग की जाए। जितना भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की टेस्टिंग होगी, उतना ही पता लगेगा कि संक्रमण कहाँ तक फैला है, बीमारी कहाँ तक फैली है, उसकी रोकथाम करने में वो मदद मिलेगी। ये सारी चीज़ें करनी चाहिए। इसके अलावा क्योंकि आपने पूरी तरह से लॉकडाउन कर दिया, पिछले लगभग ढाई तीन महीने से देश बिल्कुल बंद पड़ा, आज पिछहत्तर दिन हो गए तो ढाई महीने सीधे हो गए। तो देखना ये चाहिए कि ढाई महीने में इतने लोगों के, करोड़ों लोगों के रोज़गार चले गए तो उनकी रोटी पानी की व्यवस्था की जाए, उनके लिए सैनिटाइजर वगैरह, साबुन, उन सारी चीज़ों की व्यवस्था की जाए। क्या सरकार ने इसकी व्यवस्था की है? लोग भूख से न मरे इसकी व्यवस्था की है? नहीं की। लोगों को रोज़गार न जाए, रोज़गार मिले इसकी व्यवस्था की है? नहीं की। तो जब सरकार को जो ज़रूरी काम करने वो काम न करके और सरकार चुनावी रैली करे, उस चुनाव की जिसकी कह नहीं सकते, अगर कोरोना का संक्रमण बढ़ गया तो स्वाभाविक एक चुनाव टाले जा सकते हैं। लेकिन हो सकता है जैसी ये न्यूज़ आ रही है कि बीजेपी जो तैयारी कर रही है वो ये कह रही है कि ऑनलाइन चुनाव कराने की। हालाँकि बीजेपी कुछ भी करने के लिए कुछ भी काम कर सकती है, तो ऑनलाइन अगर चुनाव की तैयारी करे हो सकता इस सारी चीज़ में वो सब कुछ चल रही है जो कि पूरी तरह से गैरकानूनी, असंवैधानिक है, गलत है, जो हम किसी हालत में होने नहीं देंगे। तो सरकार की पहली प्राथमिकता जो होनी चाहिए, सरकार उसको नहीं कर रही। सरकार की आँखों के सामने लोग मर रहे हैं, लेकिन पूरे देश में जो लोग एक्सीडेंट में मरे हैं, ट्रेन में मरे हैं, ट्रेन के नीचे कट के मरे हैं, भूख से मरे हैं, वो डाटा हज़ार के पार जा चुका है। 742 की तो मैं आपको बता रहा हूँ, करीब 8-10 दिन पहले की रिपोर्ट है 742 लोगों की। बाकायदा ये मीडिया में चल रही है रिपोर्ट, 742 लोग तब तक मारे गए। और जहाँ तक जो सरकार झूठ बोल रही है, रेलवे में भी, रेल में भी सरकार बता रही है कि आठ दस लोग मरे हैं, लेकिन रेलवे जो आ, वो है आरपीएफ है, रिजर्व रे, रेलवे रिजर्व पुलिस फोर्स जो है, उसका कहना है कि 88 लोगों की तो कंफर्म है, वो मर चुके हैं। उसके अलावा जो स्टेट से आने वाले, जो स्टेट से जो आने वाले आंकड़े हैं वो अभी आए नहीं हैं, तो ये भी सैकड़ों की संख्या में है। जहाँ इतने लोग मर चुके हैं वहाँ आप बहत्तर हजार एलईडी लगा रहे हैं और बहत्तर हजार एलईडी में एक एलईडी में बीस हजार रुपए आप खर्च कर रहे हैं। तो बिल्कुल जो आपने आंकड़ा कहा है बिल्कुल सही कि 144 करोड़ रुपए आप वर्चुअल रैली में एलईडी पर खर्च कर रहे हैं, बाकी और सारी जो चीजें हैं वो रही अलग। तो मतलब आप कह सकते हैं सीधा सीधा कि 150 करोड़ से ज्यादा रुपए आप सिर्फ चुनावी रैली के लिए शुरुआत में कर रहे हैं, और वो रैली आपकी देखी कितनों ने है, ये भी आना चाहिए। डूब के मैं कहता हूँ कि इससे बड़ी हार और नहीं बीजेपी की हो सकती, और थोड़ी बहुत अगर शर्म लिहाज रही हो तो डूब के मर जाना चाहिए। गृह मंत्री कह रहे हैं कि एक लाख लोग रैली को देखेंगे, और यूट्यूब पर एक समय में जो सबसे ज्यादा लोगों ने देखी बीस हजार।
पूरी दुनिया में अगर आपको आपके इतने बड़े प्रचार डेढ़ सौ करोड़ से ज्यादा रुपए खर्च करने के बाद आपको चालीस हजार से ज्यादा, चालीस हजार के लगभग लोग देख रहे हैं, तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि आपकी जमीन खत्म हो चुकी है और कुछ बचा नहीं है। और आप जिस तरह से होता भला अच्छा होता, शायद वोट मिल जाती। ये डेढ़ सौ करोड़ रुपया जो एक रैली में खर्च किया गया है, डेढ़ सौ से ज्यादा ही हो सकता है। इस पैसे से जो भूखे लोग हैं उनके लिए अगर आटा दे देते, नाज दे देते, चावल दे देते, पानी की व्यवस्था कर देते तो बहुत वोटें मिल जाती। जितनों ने देखा नहीं उससे कई गुना ज्यादा लोग आपको वोट दे देते। लेकिन सरकार की प्राथमिकता नहीं है। सरकार की प्राथमिकता है राजनीति, सत्ता, उसके लिए चाहे जो करना पड़े वो करेगी। विशेषकर जो दिया बनाते हैं, जो कुम्हार समाज के लोग हैं, जो उनको बेचते हैं, जो गरीब, उन गरीब लोगों के जले पर नमक छिड़कना, उनका अपमान करना है, उनको बेइज्जत करना है कि आप उनके रोजगार को कहते हो कि लालटेन का और इनका जमाना चला गया। ये लालटेन का इनका जमाना न गया है न कभी जाएगा, ये मूल है। लेकिन जिस एलईडी की बात करते हो आत्मनिर्भर की, और वह बात करते हो आप देशी, जो आपने कहा है कि देश का ही प्रोडक्ट होना चाहिए, उसी का प्रचार होना चाहिए, ये एलईडी मैं समझता हूं इस देश में तो सबसे पहले नहीं बनी होगी, बनी होगी तो बाहर ही बनी होगी। तो आप विदेशियों का प्रचार कर रहे हैं, कह रहे हैं आत्मनिर्भर भारत, प्रचार विदेशियों का, और जो भारत के जो लोग हैं उनका अपमान कर रहे हैं, उनके रोजगार का अपमान कर रहे हैं, उनके काम का अपमान कर रहे हैं, आप उनको बेइज्जत कर रहे हैं। और ये बीजेपी की संस्कृति रही है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं, नई बात कही हो। बीजेपी की हमेशा संस्कृति है कि इस देश के जो मूल निवासी हैं, इस देश के जो लोग हैं, जो इस देश के कामगार लोग हैं, मजदूर हैं, किसान हैं, गरीब हैं, दलित हैं, शोषित हैं, पिछड़े हैं और आदिवासी हैं, उनका अपमान करना, उनका शोषण करना, उनको आ, उनकी बेइज्जती करना, ये बीजेपी की संस्कृति है। इस बार के चुनाव में जब भी होगा, चाहे अक्टूबर में हो चाहे नवंबर में हो, बिहार की जनता बीजेपी को और श्रीमान पलटू महाराज नीतीश कुमार को इतना करारा सबक सिखाएगी कि इनको राजनीति करना भुला देगी इनको बिहार की जनता। और मैं समझता हूं इसी से समझ जाना चाहिए कि एक लाख लोगों की घोषणा कर रहे हो, डेढ़ सौ करोड़ से ज्यादा पैसा खर्च करो, चालीस हजार दुनिया भर में लोग देख रहे हैं, चालीस हजार। अगर एक लाख बिहार में ही देखते तब भी कोई जीत मानी जाती, लेकिन नहीं, सब कुछ साफ हो गया। तो बिहार की जनता जानती है, बिहार की जनता अपने उस अनुभव को भूली नहीं है जो हजारों मील चल के, पैदल चल के उसे अपने घर जाना पड़ा, अपने बच्चों के साथ, अपनी गर्भवती महिलाओं के साथ, अपने बुजुर्गों के साथ, बूढ़ों के साथ में उन्हें जो जाना पड़ा है, अपने बीमार जो उनके परिवार के लोग हैं उनके साथ जाना पड़ा, पैदल जाना पड़ा, उनके पास खाने के लिए पैसा नहीं है, उनके पास में किसी भी तरह से उनके पास किसी भी तरह से अपने जीवन यापन के लिए पैसा नहीं है, अनाज नहीं है। बिहार की जनता इन चीजों को भूलेगी नहीं। और इसके ऊपर जो इस बीजेपी सरकार ने और नीतीश कुमार सरकार ने जो जले पर नमक छिड़का है, उनके घावों पर नमक छिड़का है, मिर्च छिड़का है, इसको भूलेगी नहीं। और बिहार की जनता इसे भी नहीं भूलेगी जो बिहार का जो पुलिस चीफ है, जो ये कह रहा है, वो कह रहा है कि बिहार के जो प्रवासी मजदूर हैं बिहार के लिए मुसीबत बनेंगे, मुसीबत खड़ी करेंगे। और अगर पुलिस चीफ कह रहा है, वहां का जो डीजीपी है वो ये कह रहा है, पुलिस महानिदेशक, और सरकार ने अभी तक ऐसे डीजीपी को बर्खास्त नहीं किया, उसको निलंबित नहीं किया, उसको उसकी नौकरी खत्म नहीं की सरकार। इसका मतलब यह है कि सरकार जो वो कह रहा है, वो सरकार कह रही है कि प्रवासी मजदूर बिहार के लिए मुसीबत खड़ी करेंगे तो उनका अपमान कर रहे हो। ये सब कुछ भूलेगी नहीं बिहार की जनता, सबक सिखा देगी। और अगर ये चुनाव जिसके लिए हम पूरी कोशिश करेंगे और बिहार की जनता को तैयार करेंगे कि अगर ऑनलाइन तो होने ही नहीं देंगे, अगर उससे होता EVM से तो EVM से चुनाव नहीं होने देंगे। मैंने पहले भी कहा था, आज फिर कह रहा हूं कि चाहे हमें कितनी भी दूरी तक जाना पड़े और इस बार चाहे एक्सट्रीम स्टेप हमें उठाना पड़े, बीजे जो वो है मशीन है ईवीएम मशीन, चाहे हमें तुड़वाने ही क्यों ना पड़े, हम उस हद तक भी जाएंगे। बी EVM से चुनाव नहीं होने देंगे। अगर हुआ तो सरकार को, इलेक्शन कमीशन को ये सारी चीजें देखनी पड़ेंगी। और दूसरी बात यह रही, अगर बैलेट पेपर से हो गया चुनाव तो बीजेपी नहीं, नीतीश कुमार और बीजेपी का सुपड़ा साफ हो जाएगा। और आने वाले चुनाव के लिए, आने वाले समय के लिए बीजेपी का बिहार से होगा तो हर जगह से सुपड़ा साफ निश्चित करेगी बिहार की जनता। बिहार की जनता स्वाभिमानी है। बिहार की जो इकोनॉमी चल रही है, उन्हीं प्रवासी मजदूर जिनका अपमान हो रहा है, जिन्हें रोटी नहीं मिली, जिन्हें पैदल जाना पड़ा, उन्हीं की वजह से है। इसलिए वो प्रवासी मजदूर अपने अपमान को भूलेंगे नहीं और सबक सिखाएंगे, बड़ा कड़ा सबक सिखाएंगे बीजेपी और नीतीश कुमार को। और तब बताएंगे कि लालटेन और दिया, ये सारी चीजें कितनी जरूरी हैं और एलईडी को वहां की जनता क्यों नहीं पसंद करती है।